सुशांत सिंह राजपूत का यूं ऐसे चले जाना सभी के लिए एक हैरानी वाली बात थी। दरअसल 14 जून को सुशांत ने अपने फ्लैट में सुसाइड कर लिया था, लेकिन अब तक उनके सुसाइड वाली बात को कोई सच नहीं मान रहा। हर कोई अपना बयान दे रहा है। वहीं जब जैसे जैसे इस केस की जांच आगे बढ़ रही है, वैसे वैसे नए नए खुलासे होते जा रहे हैं। वहीं अब सुशांत सिंह के पूर्व असिस्टेंट ने भी उनके सुसाइड को लेकर एक चौंकाने वाला बयान दिया है। आपको बता दें, पूर्व असिस्टेंट अंकित आचार्य वो शख्स हैं जो सुशांत के साथ 24 घंटे रहते थे, लेकिन रिया ने उन्हें काम से निकलवा दिया था। अब उन्हें सुशांत की सुसाइड को लेकर ऐसा दावा किया है कि जिसके बाद सब लोग हैरान रह गए। आपको बता दें, अंकित ने ये दावा किया है कि भैया सुसाइड नहीं कर सकते, ये एक हत्या है। ये दावा उन्होंने एक इंटरव्यू के दौरान किया है। जानकारी के मुताबिक अंकित का कहना है कि सुशांत सुसाइड नहीं कर सकते। मैं सुशांत भैया को अच्छी तरीके से जानता था, मुझे विश्वास नहीं हो रहा कि ये सुसाइड केस है, ये निश्चित रूप से एक हत्या है। अगर हम ये मान भी लें कि सुशांत भैया ने सुसाइड किया है, तो जब कोई सुसाइड करता है तो गले पर मार्क यू शेप में आता है, लेकिन जब कोई आपका गला दबाता है तो ओ शेप आता है। सुशांत भैया के केस में ओ शेप था। जब कोई सुसाइड करता है तो उसकी आंखें और जीभ बाहर आ जाती है, लेकिन सुशांत भैया के केस में ऐसा नहीं हुआ, तो ये मर्डर ही है। उन्होंने आगे बताया कि किसी चीज़ से उनकी हत्या की हुई होगी। मैं आपको ये भी बता सकता हूँ कि उनके गले में किस चीज़ का निशान था। ये निशान सुशांत भैया के पेट डॉग फज की बेल्ट का है। मेरे पास भैया की बॉडी की फ़ोटोज़ है और मुझे ऐसा ही लगता है कि गुनाहगारों ने उसी बेल्ट से सुशांत भैया का गला घोटा है। इस बयान के साथ अंकित ने सभी अपराधियों को सजा देने के लिए कहा। अंकित ने कहा कि सीबीआई को केस ट्रांसफ़र होने से मैं बहुत खुश हूँ। मैं पूरी जांच चाहता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि सुशांत सर को न्याय मिले। मैं चाहता हूँ कि दोषियों को फांसी तक की सज़ा हो। आप देख रहे हैं Ghamasan डॉट कॉम। और भी न्यूज़ अपडेट्स पाने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।